दोस्तों, सबक में शामिल अफसाना Lamhe बलवंत सिंह का लिखा हुआ अफसाना है। बलवंत सिंह की पैदाइश 1921 में गुजरांवाला के एक गांव में हुई। इब्तिदाई तालीम गुजरांवाला में हासिल की, उसके बाद आला तालीम इलाहाबाद में हासिल की। दिल्ली में रिसाला आजकल के नायब मुदीर की हैसियत से काम किया, उसके बाद इलाहाबाद आ गए। वहाँ पर उन्होंने फ़साना और उर्दू साहित्य नाम के रिसाले जारी किए। फ़साना उर्दू का रिसाला था, जबकि उर्दू साहित्य देवनागरी में लिखा था। 1986 में आपका इंतकाल हुआ। उन्होंने कई तवील और मुख्तसर नावल लिखे, जिनमें रात, चोर और चांद बहुत मशहूर हुआ। कई अफसानों के मजमुए भी शाये हुए, जिनमें जग्गा, तारपोत, हिंदुस्तान हमारा, पहला पत्थर और सुनहरा देश वगैरह शामिल हैं। उनके इब्तिदाई अफसानों में पंजाब की देही ज़िंदगी का बहुत जीता जागता नक्शा मौजूद है। यानी उन्होंने पंजाब की जो गांव की ज़िंदगी है, जो दे, देही ज़िंदगी है, उसकी अक्कासी बड़ी खूबसूरती के साथ की है, जिससे ये अंदाज़ा लगाया जाता रहा है कि बलवंत सिंह सिर्फ पंजाब के देहात और सिख किरदारों की ज़िंदगी के अक्कास हैं, जबकि हकीकत ये है कि उनका अफसानवी कैनवस ख़ासा वसी है। यानी उन्होंने सिर्फ पंजाब के इलाकों या वहाँ के किरदारों को ही अफसानों में जगह नहीं दी, बल्कि इनके अलावा भी उन्होंने मौज़ूआत तलाश किए और दूसरी जगहों का बयान भी अपने अफसानों में किया है। बलवंत सिंह उस ज़माने में अफसाने लिख रहे थे जब कृष्णचंद, इस्मत चुग़ताई, राजेंद्र सिंह बेदी, अहमद नदीम कासमी, ख्वाजा अहमद अब्बास, काजी अब्दुल सत्तार और रतन सिंह वगैरह अफसाने लिख रहे थे। ये सभी लोग उर्दू के अहम तरक्की पसंद अफसाना निगार शुमार किए जाते हैं। अफसाने में एक ऐसे नौजवान का किरदार पेश किया गया है जो मुतवस्सत तबके की आवारा ख़याली की नुमाइंदगी करता है। इस किरदार का नाम है उमाकांत। अफसाना यहाँ से शुरू होता है कि जैसे ही वो बस में दाखिल होता है और वहाँ पर वो एक हसीन औरत को बैठा हुआ देखता है। उसका जहन एक ख़ास सिमत में सफ़र करने लगता है और वो ये ख्वाहिश रखता है कि किसी तरह उस औरत से कुर्ब हासिल किया जाए और कुर्ब हासिल करने की तरकीबें तलाशता है। वो उसकी तरफ देखता है ताकि वो उसकी तरफ देखे, बच्चे को बात करना चाहता है, यानी जितनी भी कोशिशें हो सकती हैं वो उन पर गौर करता है या और वो ऐसी तरकीबें सोचता है जिनसे वो उस ख़ातून से मुखातिब हो सके। और जब कुर्ब हासिल हो जाता है तो यकायक इस बात का इजहार होता है कि उस हसीन औरत जिससे वो कुर्ब हासिल करना चाहता था, जिससे वो मुखातिब होना चाहता था, उसकी एक टांग ख़राब है और ये टांग फसादात के दौरान ख़राब हुई है। ये फसादात उन्नीस सौ सैंतालीस के फ़ौरन बाद रूनुमा हुए थे, यानी फसादात का नतीजा था जिसका ये असर जो है उस हसीन ख़ातून के पैरों के ज़रिए ज़ाहिर होता है। यहीं से नौजवान यानी उमाकांत के ख़यालात का रुख बदलता है और फसादात के ख़िलाफ़ जो जज्बात हैं वो उभर कर सामने आ जाते हैं। आइए इस अफसाने को पढ़ते हैं। सोम का दिन था। यूं तो मैं अपने दोस्तों की बहुत कद्र करता हूँ, लेकिन कभी-कभी जी चाहता है कि दोस्तों की सूरत तक न दिखाई दे और मैं महज अपने लिए ही होकर रह जाऊं। मेरे दोस्तों की तादाद बहुत कम है, इसलिए मुझे ऐसे दिन भी मयस्सर आ जाते हैं। जिस रोज़ का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ वो उसी किस्म का दिन था। सुबह का वक्त था। पेशतर इसके कि कोई दोस्त मेरे मकान पर पहुंचकर उमाकांत उमाकांत के नारे लगाता, मैं चाय से फारिग होकर घर से निकल पड़ा। न बीवी, न बच्चे, न मुलाजमत, न कारोबार, न खुशी, न गमी, अजीब वीरान कैफियत में ज़िंदगी बसर हो रही थी।
मेरी बेकारी से घर वालों की नाखुशी के बायस दिल पर उदासी छाई रहती थी। कोई ज़िम्मेदारी न होने की वजह से दिमाग हल्का रहता था। अपनी बीवी न होने के सबब से जहन पर रोमानियत का तसल्लुत था। बस स्टैंड पर पहुंचकर देखा कि कैनाट प्लेस जाने के लिए बस तैयार खड़ी है। अंदर इक्का दुक्का मुसाफिर बैठे हैं। कोट के कॉलर दुरुस्त करता हुआ बस के अंदर दाखिल हो गया। आठ बजे थे। भला सर्दी के मौसम में किसी को क्या पड़ी थी कि घर की गर्म फ़िज़ा से निकलकर बाहर को उठ भागे। चुनांचे बस में एक अजीब सुकून तारी था। चंद लोग एक दूसरे से परे परे बैठे धीरे धीरे बातें करने में महव थे। मैंने पहले औरतों और लड़कियों का जायज़ा लिया। तीन लड़कियाँ थीं और दो औरतें। लड़कियाँ गोरी थीं, दो दो चोटियाँ, आँखें बड़ी न छोटी, बातें मीठी न फीकी। दूसरी औरत की जानिब देखा, हरे राम, वो तो सूरत से बिल्कुल आया लगी, शायद सचमुच की आया हो। खैर, अब एक और औरत का जायज़ा लेना बाकी था। वो मेरी जानिब पीठ मोड़े बैठी थी। उसके कंधे पर नन्हे बच्चे का सर टिका था और एक बच्ची सामने की सीट पर बैठी थी। गोया वो कम अज़ कम दो बच्चों की माँ थी। दिल पर मायूसी का जज्बा तारी होने लगा। बीस पच्चीस मिनट का ये सफ़र यूँ ही कट जाएगा। दिल बहलावे की कोई सूरत दिखाई न देगी, लेकिन ये सफ़र जमाइयाँ लेता ही बिताना पड़ेगा। सोचा, अगर दो बच्चों की माँ बदसूरत है तो अपनी बहनों से बढ़कर क्या होगी। यही ना कि उनके बराबर होगी या ज़रा बेहतर। आखिर यही तय पाया कि उस खातून के ऐन पीछे वाली सीट पर डेरा जमाया जाए। पिछली सीट पर चुपके से बैठकर मैंने सर पर हाथ फेरते हुए बालों की तह जमाई और फिर इंतज़ार करने लगा कि वो ज़रा इधर उधर घूम कर देखे तो सूरत का जायज़ा लिया जाए। लेकिन वो इधर उधर देखे बगैर सामने की जानिब मुंह किए चुपकी बैठी रही, यहाँ तक कि बस चल दी। मुझे बेचैनी सी महसूस होने लगी। कंडक्टर ने आकर दाम तलब किए। टिकट लेते वक्त ख्याल आया कि काश उस खातून से थोड़ी बहुत बातचीत हो चुकी होती तो उसके टिकटों के दाम देकर अच्छे खासे मरासिम पैदा किए जा सकते थे। जब उसकी बारी आई तो उसने मुंह फेर कर देखा, रुखे रोशन का जलवा दिखाई दिया, दिल धक से रह गया। वो वाकई बहुत हसीन थी। तारा सी आंखें, नाजुक लब और दरख्शां पेशानी। खिलाफ उम्मीद उस औरत को हसीन पाकर हाथ पांव फूल गए। अब मसला ये दरपेश था कि उससे गुफ्तगू क्यों कर शुरू की जाए, कौन सा मौजू मुनासिब रहेगा। मौसम?
लेकिन हिंदुस्तान में अभी मौसम के मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ करना खातिर ख्वाह नताइज पैदा नहीं कर सकता। उस औरत से ये कहना कि आहा, क्या ये खुशगवार मौसम है, महज बेकार होगा। सिनेमा, एक्टर, एक्ट्रेस, बसें, सड़कें, नहीं नहीं, ये बातें मुहमल है। इतने में औरत के शाने के साथ लगे हुए नन्हे बच्चे ने आंखें खोली और हैरत व इस्तेजाब से इधर उधर देखने लगा। बड़ा प्यारा बच्चा था। मैंने उसकी गाल पर हल्की सी चुटकी ली तो उसके छोटे छोटे होंठों पर मुस्कुराहट पैदा हुई। फिर मैंने दोनों उंगलियों से उसकी ठुड्डी को हल्के हल्के सहलाना शुरू किया तो वो हंसने लगा। मैं जानता था कि उसकी माँ को इस बात का इल्म हो चुका है। बच्चे के कानों के पीछे दाद के निशान दिखाई दे रहे थे। मैंने जुर्रत से काम लेकर पूछा, क्यों जी, नन्हे के कानों के पीछे दाद हो रहा है? जी हाँ। तो क्या आप इसका इलाज नहीं कराएंगी? इलाज तो हो रहा है, क्या होम्योपैथी इलाज करा रही हैं? जी नहीं, है तो एलोपैथी। एक डॉक्टर हैं रुचि राम, होम्योपैथी इलाज करते हैं, खुसूसन बच्चों के इलाज में तो उन्हें महारत हासिल है। अगर ये इलाज मुअस्सर साबित न हुआ तो उनसे रुजू कीजिएगा। बेहतर। बहुत ही प्यारा बच्चा है, मैंने सिलसिला कलाम जारी रखने की कोशिश करते हुए कहा। औरत ने बच्चे को शाने से हटाकर खिड़की के साथ पीठ लगा ली। अब उसका रुख करीब करीब मेरी जानिब था। उसने बच्चे को जानों पर बिठाकर देखना शुरू किया, वो वाकई हसीन है या नहीं। फिर जैसे दिल ही दिल में उसने मेरे कौल की तायीद करते हुए मीठी नज़रों से मेरी जानिब देखा। आपको बच्चों से खासा लगाव है, क्या आपके भी बच्चे हैं? जी नहीं, मैंने कदरे झेप कर कहा, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई। क्यों, शादी न होने की क्या वजह है? यूं ही मैंने सर खुजाते हुए जवाब दिया, यही अभी बेकार हूँ, जब तक आमदनी की माकूल सूरत न हो दिल में शादी का ख्याल भी नहीं आ सकता। लेकिन आप बेकार क्यों हैं? मैं इस जिरह से घबरा गया था। मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से बीए करने के बाद पेशावर में कारोबार शुरू किया था। आमदनी की सूरत नज़र आने लगी तो फसाद शुरू हो गए और मुझे इधर भागना पड़ा। अब नए सिरे से काम करने का ख्याल है। औरत की आंखों में उदासी की झलक दिखाई थी। उस वक्त वो कुछ खोई सी नज़र आ रही थी। मौके का फ़ायदा उठाते हुए उसके हसीन चेहरे के ख़द्दो-खाल का बगौर जायज़ा लेने लगा। क्या वो मेरी खातिर उदास थी? एक Lamhe के लिए ही सही, काश मुझे भी ऐसी ही मोहनी बीवी मिल जाए। कहते हैं कि औरत मर्द के दिली जज्बात को बहुत जल्द पहचान लेती है। औरत ने नज़रें झुका लीं और फिर कदरे तामुल के बाद न मालूम क्यों बड़ी बच्ची की जानिब इशारा करके मुस्कुरा कर बोली, ये मेरी बेटी है। आओ बेटी, मेरे करीब आओ। मैंने हाथ फैलाए, वो मारे शर्म के आगे नहीं बढ़ी तो मैंने खुद ही बढ़कर उसे गोद में बिठा लिया। आहा, बड़ी अच्छी है हमारी बेबी। अच्छा तो तुम पढ़ती हो क्या? लेकिन वो बड़े एहतमाम के साथ शर्माती रही। औरत बोली, बताओ ना बेबी, तुमसे कई मर्तबा कहा है कि यूँ ही मत शर्माया करो। मैंने सोचा किस कदर मुहज़्ज़ब है ये औरत। इसकी बातचीत से मालूम होता था कि वो पढ़ी लिखी और ख़ासी सुलझी हुई है। क्या पढ़ा है भाई, हमें भी सुनाओ। तुम तो बहुत अच्छी बेबी हो, तुम्हें तो पढ़ा लिखा याद होगा। बोलो, याद है? हाँ जी। बेबी ने बड़ी बड़ी आंखें उठाकर भरपूर नज़रों से मेरी जानिब देखा। मालूम होता था कि इस बात का इकबाल करने में उसे बहुत फ़र्क महसूस हो रहा है। क्या पढ़ा है तुमने? A B C Y Z. इस पर हम दोनों कहकहा मारकर हंसे, मैं और वो औरत। हम दोनों जो एक दूसरे से बहुत दूर थे, लेकिन कहकहों की मिली जुली आवाज़ से यूँ महसूस होने लगा जैसे किसी फिल्म के हीरो और हीरोइन कोई सहर अंगेज़ डुएट गा रहे हों। औरत ने बमुश्किल हंसी रोकते हुए कहा, अरे बीबी, तुझे ए बी सी अभी तक याद नहीं हुई, सी के बाद एकदम वाई जेड। अब हमारी मुलाकात काबिल इत्मीनान दर्जे तक आन पहुंची थी। अब बेशतर खदशात दूर हो चुके थे। हम दो बहुत अच्छे वाकिफ़ कारों बल्कि दोस्तों की तरह गुफ्तगू करने लगे। बीस या पच्चीस मिनट के सफ़र में ज़्यादा बातें नहीं हो सकती थी, लेकिन अगर एहसासात को लीजिए तो लम्हा भर में कुछ का कुछ हो जाता है। एक मीठी नज़र थी कि ज़िंदगी के इन लम्हों को रंगीन बनाती चली गई। उसकी आवाज़ में ऐसा लोच और रसीलापन था कि मुद्दतों कानों में शहद सा घुलता रहा। इधर उधर की बातों में हम इस कदर महव थे कि इर्द गिर्द की कुछ खबर नहीं रही थी। जब मैंने जंगल में शेर के फ़र्ज़ी शिकार की कहानी सुनाई और मैंने शेर के सामने खड़े होकर उस पर गोली चलाई थी तो औरत की आंखें फटी की फटी रह गईं। हैरत से बोली, लेकिन मैंने तो सुना है कि शेर का शिकार मचान पर बैठकर किया जाता है। जी हाँ, मैंने बेपरवाही से जवाब दिया, लेकिन कोहना मश्क शिकारी मचान पर कभी नहीं बैठते हैं। वो सचमुच मेरी बात पर ईमान ले आई। बातों बातों में मुझे ख्याल आया कि मर्द के दिल में औरत की कशिश की एक वजह ये भी है कि औरत के सामने वो दिल खोल कर झूठ बोल सकता है। औरत तिफलाना अंदाज से कई बातें पूछती रही और मैं बड़ी तवज्जो से उनके जवाब देता रहा। बस की मंजिल करीब आ रही थी।
बेबी अभी तक मेरी गोद में बैठी थी। दफ़तन मुझे महसूस हुआ कि काम निकल जाने के बाद बेबी को तो मैं भूल ही गया था। मैंने महजूब होकर बेबी की बगलों को गुदगुदाया। अरे बीबी, तुम तो कोई बात ही नहीं करती, क्या तुम हमसे खफा हो? वो चुप रही। बोलो बेबी। लाही। बेबी ने इनकार के तौर पर सर हिलाते हुए जवाब दिया। अच्छा तो बताओ तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम? हाँ, सोलताना। सुल्ताना औरत ने कहा। मुझे पहली मर्तबा इस बात का इल्म हुआ कि वो मुसलमान है। सुल्ताना की बगलों को गुदगुदाते हुए मेरे हाथ रुक गए। मैंने कदरे हिचकिचाते हुए दरियाफ्त किया, क्या आप मुसलमान हैं? जी, ये कहकर औरत ने मेरी तरफ इस्तफ़हामिया नज़रों से देखा। नहीं, कुछ नहीं। मैं हंस दिया। मुझे महसूस नहीं हुआ कि बज़ाहिर। फिर कदरे भद्दी सी खामोशी तारी हो गई। बात कुछ भी नहीं थी। मैंने सुकूत तोड़ते हुए पूछा, फसाद के दिनों में आप दिल्ली ही में थीं? जी हाँ, हम सब यहीं थे। मेरे दिल को न मालूम क्या होने लगा। मैंने रुकी रुकी आवाज़ में पूछा, आपको कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? औरत ने कदरे सुकूत किया। बस कुछ न पूछिए, माली नुकसान बहुत हुआ, जानें बच गईं, यही गनीमत समझिए। कनाट प्लेस में हमारी दुकान लुट गई, मकान में फसादी घुस आए, लेकिन पेशतर इसके कि कोई नुकसान होता पुलिस आ गई। मेरा सर झुक गया, ऐसा क्यों होता है? स्टैंड पर पहुंचकर बस रुक गई, इस ख्याल से कि औरत तन्हा है और बच्चे दो, शायद उसे मेरी मदद की ज़रूरत हो। मैंने अपनी सीट से उठने में तामुल किया, लेकिन औरत के हल्केपन से रोशन हुआ कि उसे मेरी मदद दरकार नहीं है। चुनांचे मैं शरीफ मर्द की तरह उठकर चल दिया। चंद कदम चलने के बाद मैंने यूं ही घूम कर देखा कि वो औरत उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ रही है, लेकिन उसके कदम उखड़े उखड़े दिखाई देते थे। वो कदरे लंगड़ा कर चल रही थी। मैं सोचने लगा कि अगर इसकी टांग में ये नुक्स न होता तो वो कदम कदम पर फितने जगाती। ऐसी हसीन औरत और ये ऐब। दफ़तन हमारी नज़रें मिली। गालबन वो समझे बैठी थी मैं चला गया हूँ। मुझे एक मर्तबा फिर अपने सामने पाकर वो परेशान सी हो गई, जैसे कह रही हो, आखिर तुमने मुझे लंगड़ा कर चलते हुए देख लिया ना। महजूब होकर उसने अपना गुलाबी होता हुआ चेहरा जैसे झुका लिया और फिर जैसे रूठ कर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। मैं उसे मनाने के लिए आगे बढ़ा और उसके सामने जा खड़ा हुआ और उसके चेहरे का जायज़ा लेते हुए दिल ही दिल में कहा, मुअज़्ज़िज़ ख़ातून, तुम बहुत हसीन हो, तुम हुस्न की पुतली हो, तुम क्या जानो मैं इन चंद दिल फरेब लम्हों के लिए तुम्हारा किस कदर शुक्रगुजार हूँ। और फिर मैंने कदरे बुलंद आवाज़ में कहा, माफ़ कीजिएगा, आप कुछ परेशान सी नज़र आती हैं, क्या आपको कहीं आगे जाना है, तांगा लाऊं?
या आपको किसी का इंतज़ार है? उसने सर पर दुपट्टा संवारते हुए जवाब दिया, जी जाना तो करीब ही है, वो नहीं आए। मुलाजिम को भेज देते, मुलाजिम को तो आना ही चाहिए था। मैंने आगे बढ़कर लड़की को गोद में उठा लिया और बोला, चलिए मैं आपको छोड़ आऊँ। वो बगैर कुछ कहे मेरे साथ हो ली। अभी हम पंद्रह बीस कदम ही चले होंगे कि वो बोल उठी, लीजिए वो लड़का हमारा नौकर चला आ रहा है। हम रुक गए। मैंने झिझकते हुए टांग की तरफ इशारा करते हुए दरियाफ्त किया, क्या पैदाइशी नुक्स है? उसने कदरे तामुल किया, फिर अपनी आंखें मेरी आंखों में डालते हुए मुस्कुराकर बोली, जी नहीं, जब फसादियों ने हमारे मकान पर हमला किया तो एक सूरबीर ने लाठी घुमाकर मारी थी। मेरा दिल बैठने लगा। लरसते हुए हाथों से मैंने बच्ची को नौकर की तरफ बढ़ाया। मेरी पेशानी पर ठंडे पसीने की बूंदें फूट पड़ी। कांपते हुए हाथ से जेब में रुमाल टटोलने लगा। रुखसत के मौके पर कुछ कहना चाहा, लेकिन होंठ फड़फड़ा कर रह गए। चुनांचे मैं कुछ इस अंदाज से दो कदम पीछे हटा जैसे वो कदीम बाबलियों की हसीन शहजादी हो। मेरी आंखें झुककर उसके कदमों पर जम गई। मैंने तसव्वुर ही तसव्वुर में उसके पाँव पर सर रख दिया। फिर उचटती हुई नज़रों से उसकी जानिब देखा तो मालूम हुआ कि अब इन आँखों में वो रूखापन न था, न सख्ती। और फिर मुझे यूं महसूस हुआ कि वो मेहरबान होती हुई किसी खुद सर मलका की तरह कह रही है, माँ बदौलत खुश हुए। माँ बदौलत ने न सिर्फ तुम्हें बल्कि तुम्हारी सारी कौम को माफ़ किया। एक मर्तबा फिर हमने एक दूसरे की जानिब शुक्रगुजार नज़रों से देखा और फिर हम एक दूसरे से दूर होने लगे, यहाँ तक कि बिलाखिर एक दूसरों की नज़रों से हमेशा हमेशा के लिए ओझल हो गए। आपने इस कहानी को पढ़ा। ये कहानी बेहद सादा ज़बान में लिखी गई है। अपनी सादा ज़बान में होने के बावजूद पढ़ने या सुनने वाले पर बहुत गहरा असर छोड़ती है। अफसाने की बड़ी खूबी भी यही है कि अफसाने ईजाज़ व इख्तिसार होने के बावजूद अपना गहरा असर छोड़ता हो और ये इसमें कामयाब है। आपने गौर किया होगा कि इस अफसाने में ज़िंदगी के सिर्फ एक पहलू का बयान किया गया है।
कोई बड़ा वाक़या या बहुत नुमाया वाक़या नहीं पेश किया गया है, बल्कि एक दुख भरे एहसास की पेशकश की गई है। यानी वो कैफियत जो एक दर्दमंद दिल में पैदा होती है, उसको पेश करने की कोशिश इस अफसाने में की गई है। अगर अफसाने की शुरुआत को देखें कि जब वो नौजवान यानी उमाकांत बस में दाखिल होता है, उस वक्त उसके ख़यालात क्या होते हैं? और वो ये तलाश करने की कोशिश करता है कि किस तरह वो किसी ख़ातून से हम कलाम हो, उसके रूबरू हो। लिहाजा जब बस में उसकी नज़र एक ख़ातून पर पड़ती है जिसकी गोद में बच्चा है तो वो उससे बात करने की तरकीबें तलाश करने लगता है। और फिर वो कोशिश करता है, पहले बच्चे को छूता है, फिर छूने के साथ साथ जो है उस पर उसकी नज़र जाती है उस बच्चे के कान पर जहाँ पर वो दांत का निशान है, उसको बुनियाद बनाकर वो अपनी गुफ्तगू शुरू करता है। रफ्ता रफ्ता ये गुफ्तगू बढ़ जाती है, बढ़ते बढ़ते एक दोस्ती की तरफ या उनसियत कायम हो जाती है या कुर्बत हासिल होती है। जब ये कुर्ब हासिल होता है, उस वक्त ये बात ज़ाहिर होती है कि उस हसीन औरत की टांग में नुक्स है। और जब नुक्स की वजह बताई जाती है तो उसके ख़यालात या उसके एहसासात अलग रुख इख्तियार कर लेते हैं। और जो एहसास उस वक्त पेश किए गए थे वो एक दुख भरे एहसास की शक्ल में तब्दील हो जाते हैं। वो औरत उसको बताती है कि किस तरह से जो फसाद हुआ, उस फसाद में उसके घर को बर्बाद किया गया, उसकी दुकानों को बर्बाद कर दिया गया, उसके सारे जमा पूंजी बर्बाद कर दी और साथ ही उसमें उसकी टांग भी ज़ख्मी हो गई। जब वो ये जुमला कहती है कि किसी सूरबीर ने लाठी घुमाकर मार दी, पूरा कर्ब, पूरा जो तकलीफ़ है वो इस जुमले से ज़ाहिर होती है। और उमाकांत और वो ख़ातून ख़ुद ये सोचने पर मजबूर होते हैं कि ऐसी सूरत हाल क्यों रूनुमा हुई।
बिलाखिर जब अफसाना ख़त्म होता है और ख़ातून से उमाकांत विदा हो रहा है या उससे रुखसत लेता है तो उसका एक अलग अंदाज़ होता है या उसकी एक अलग कैफियत होती है। यही वो कैफियत है जो अफसाने के कारी पर असर पैदा करती है, एक गहरा असर डालती है। औरत की गहरी उदासी और उमाकांत की शदीद शर्मिंदगी, इनके ज़रिए अफसाना निगार ये बताना चाहता है कि एक दूसरे के दुखों में शिरकत ही हकीकी इंसानियत है। चूँकि अफसाने में ज़िंदगी के किसी ख़ास पहलू को मौजू बनाया जाता है, इसलिए किरदारों की तादाद भी ज़्यादा नहीं होती। इस अफसाने में उमाकांत और वो ख़ातून और उसके दो बच्चे ही शामिल हैं और ये वो किरदार हैं जिनके इर्द गिर्द अफसाने का ताना बाना बुना गया है, जिनके ज़रिए वो तमाम कैफियत ज़ाहिर की गई हैं जिनको अफसाना निगार पेश करना चाहता है। जहाँ तक ज़मान व मकां की बात है, इसका दायरा बहुत ही महदूद है। एक मुख्तसर वक्त का सफ़र है या बहुत मुख्तसर सफ़र है एक जगह से दूसरी जगह, उसी के दौरान ये अफसाना पूरा होता है, ये पूरा वाक़या जो है वो बयान किया गया है। लेकिन इसमें वो वाक़े या वो पस मंज़र शामिल किया गया है जो फसादात का पूरा मंज़र पेश करते हैं। बलवंत सिंह के अफसानों की खूबी ये है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के नतीजे में जो फसादात रूनुमा हुए थे, चूँकि वो ख़ुद उसका शिकार हुए, तो उनके अफसानों में उसका कर्ब, उसका दर्द ज़ाहिर होता है। इस अफसाने में भी वही कर्ब, वही तकलीफ़ जो है वो ज़ाहिर होती है कि लोग ऐसा क्यों करते हैं या ऐसा क्यों होता है। बजाय इसके इस बात पर बहस की जाती कि इनके या इन हालात के रूनुमा होने की वजूहात क्या हैं। यहाँ पर उन उन फसादात के असर को अफसाना निगार ने पेश किया है। आप इस अफसाने को एक मर्तबा फिर पढ़िए और फिर गौर कीजिए कि किस तरह से एक जज्बाती कैफियत को, एक एहसास को इस अफसाने में पेश किया गया है। किस तरह से किरदारों को पेश किया है और उन किरदारों के ज़रिए किस तरह से मकालमे अदा कराए गए हैं। छोटी बच्ची जो बहुत छोटी है, वो अपना नाम किस तरह से बताती है। सुल्ताना, यानी अलग अलग करके जिस तरह से बच्चे अदा करते हैं। वो ख़ातून किस तरह से अपने बच्चों को या अपनी बच्ची को कहती है कि आप बात करो, जो सवाल आपसे किए जा रहे हैं उसका जवाब दो। ये सारी चीज़ें अफसाने की खूबी का हिस्सा हैं, क्योंकि अफसाने की अज्जा की अगर बात करते हैं तो उसमें प्लॉट होता है, उसमें किरदार होते हैं, उसमें मकालमे होते हैं और आखिर में एक तास्सुर होता है जिसको हम वहदत तास्सुर कहते हैं। और ये तास्सुर जितना गहरा होता है, अफसाना उसी कदर कामयाब होता है। उम्मीद है आप इन बातों का ख्याल रखेंगे और इसकी रोशनी में आप एक मर्तबा फिर अफसाने को पढ़ेंगे। शुक्रिया।